सत्यमेव जयते 2 में क्या जॉन अब्राहिम ट्रिपल रोल में नज़र आएंगे? कब रिलीज होगी ये फिल्म? हेलो दोस्तों, मैं सोनिका जयाल सौगत करती हूँ आपका हमारी चैनल बॉलीक्राफ स्टूडियोस में आक्टर जॉन अब्राहिम वैसे तो अलग-अलग फिल्मों में काम कर चुके हैं लेकिन उनकी पहचान मुख्य रूप से रफ एंट टॉफ किरदारों की वज़े से हैं उनकी सबसे लोग प्रिय फिल्मों में शामिल हैं धू, फोर्स, परिमाणू, सत्यमेव जयते, रोमियो अकबर वोल्टर और बाटला हाउस इन सभी फिल्मों की बदॉलत जॉन ने फिल्म इंडस्ट्री में एक खास जगा बना ली है मॉडलिंग से आक्टिंग की दुनिया में आने वाले जॉन की पिछली रिलीस फिल्म अनीज बसमी की पागल पंती थी और अब जॉन साल 2018 में सत्यमेव जयते जैसी हिट फिल्म देने के बार फिर सत्यमेव जयते 2 में हरत अंगेज आक्शन करते हुए आपको नज़र आने वाले हैं मिलाब जावरी के डिरेक्शन में बन रही सत्यमेव जैदे 2 में जॉन अबराहिम सामाजिक मुद्दे को उठाते हुए नजर आएंगे मिलाब जावेरी के निर्देशन में बन रही इस फिल्म में जॉन अबराहिम के साथ लीड ड्रोल में दिखेंगी दिव्या खोसला कुमार और इस फिल्म में जॉन का किरदार समाग में शान्ती लाने के लिए न्याए की लड़ाई लड़ता है पिशले कई दिनों से ये खबरे थी कि जॉन इस फिल्म में ट्रिपल रोल में नज़र आएंगे और अब इस पर जॉन ने भी चुपी तोड़ दी है जब जॉन से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा सत्यमेव चैते टू के लिए मिलाब जावेरी फिल्हाल उनका किरदार ग्रो कर रहे हैं और वो उन्ही में से एक भूमे का निभाएंगे इसी के साथ उन्होंने कहा कि फिल्हाल वो अभी अपने किरदार के बारे में ज़ादा कुछ नहीं जानते यानि कि अभी तक कनफर्म नहीं हुआ है कि उनका फिल्म में ट्रिपल रोल है या नहीं है खेर इस साल आपको जॉन टाइम टाइम पर एंटिटेन करते हुए नजर आएंगे 19 जून को जॉन की मोस्ट अवेटेड फिल्म मुंबाई सागा रिलीस होगी 14 अगस्ट को जॉन की फिल्म अटाइक रिलीस होगी जिससे वो बॉक्स आफिस पर अटाइक करेंगे उसके बाद 2 अक्टूबर को सत्यमी जैते 2 रिलीस होगी और इसके अलावा डिशूम 2 के साथ भी जॉन का नाम जोड़ा जा रहा है तो दोस्तों आप हमें बताईए कि आपको जॉन की फिल्मों का कितना इंतजार है नीचे कॉमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल बॉलिग्राफ स्टूरियोस को